Hello and welcome friends, Tally Prime में आज के इस वीडियो में शॉर्टकट की की बात करेंगे और यहाँ पर हम फंक्शन बटन शॉर्टकट की जो होती है F1 से लेकर F8 उनको देखेंगे पहले। तो सबसे पहले देखिए, जो टैली में पहली शॉर्टकट की होती है वो F1 होती है और जैसा कि आप जानते ही हैं F1 दबाने से क्या होता है कि हेल्प वाला डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। तो यहाँ पर भी F1 press करेंगे तो हेल्प की ही मेन्यू ओपन हो जाएगी। ये देख लीजिए ओपन हो चुकी है, ठीक है। और आप Ctrl+F1 press करके भी हेल्प वाला मेन्यू ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब बाहर आता हूं। इसके बाद F2 press करते हैं तो F2 press करते हैं तो डेट चेंज वाला डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। देखिए डेट चेंज वाला डायलॉग बॉक्स आ गया है, देख रहे हैं यहाँ पे डेट आप चेंज कर सकते हैं। आप डेट यहां से भी चेंज कर सकते हैं। ये देखिए यहां पर दिया हुआ है करंट डेट, तो यहां पे क्लिक करेंगे तो वही चीज यहां पर भी आएगी क्लिक करने से, ठीक है। तो ये हो गया। अब बात कर लेते हैं F3। तो F3 press करते ही लिस्ट ऑफ कंपनीज ओपन हो जाती है, ठीक है। जैसे ही F3 press करेंगे तो लिस्ट ऑफ कंपनी ओपन हो गई। अब ये लिस्ट ऑफ कंपनी में आप बहुत, जैसे कंपनी जो खुली हुई है वो दिखेगी आपको, और यहाँ से कंपनी क्रिएशन का भी आपको दिखेगा ऑप्शन, अल्टर का दिखेगा, सेलेक्ट का दिखेगा और शट कंपनी का, यानी कंपनी को बंद करने का भी ऑप्शन आपको साफ साफ दिखाई पड़ेगा, ठीक है। अब यहां से बाहर आते हैं, ठीक है। अब ये हो गया। इसके बाद F4 की बात कर लेते हैं। एक शॉर्टकट की हमारे पास F4 भी है, ठीक है, फंक्शन बटन। यहां से पहले वाउचर में चलते हैं। वाउचर में जाने के लिए आपको V press करना है। केवल क्या प्रेस करना है, V। Gateway of Tally पे रहते हुए आपको V press करना है और F4 press कीजिए, आप सीधा कहां आ जाएंगे, कंट्रा वाउचर में। इसी तरह से F5 press करते ही आप आ जाएंगे सीधा पेमेंट वाउचर में, लाइक this, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो इसी तरह से F6 अगर प्रेस करते हैं तो आप आ जाएंगे कहां, रिसिप्ट वाउचर में। जैसा कि देख सकते हैं रिसिप्ट वाउचर में आ सकते हैं, रिसिप्ट वाली एंट्री पास करेंगे हम इसमें, ठीक है। इसी तरह से F7 अगर प्रेस करते हैं तो जनरल वाउचर ओपन हो जाएगा और उसके बाद से F8 अगर प्रेस करते हैं तो हम सेल्स वाउचर में आ जाएंगे और F9 अगर प्रेस करते हैं तो हम कहां आ जाएंगे, परचेज वाउचर में आ जाएंगे। और अदर वाउचर की लिस्ट खोलनी है अगर आपको, तो आपको कीबोर्ड से प्रेस करना होगा F10। तो जैसे ही F10 press करेंगे तो list of voucher types other voucher ये ओपन हो जाता है, ठीक है। इसके बाद एक बचता है आपका F11। तो अगर आप F11 press करते हैं यहां पे आके, ये लाइक देखिए यहाँ पे F11 press करते हैं तो ये कंपनी की विंडो ओपन हो जाती है, कंपनी फीचर्स की विंडो ओपन हो जाती है। क्या एक्टिवेट करना, क्या डीएक्टिवेट करना, इन्वेंट्री में क्या एक्टिवेट करना, पेरोल एक्टिवेट करना है कि नहीं करना है, ये सारी डिटेल्स यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। इसके बाद एक और फंक्शन बटन है लास्ट, जो है F12। तो जैसे ही F12 press करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन वाली विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो कॉन्फ़िगरेशन में क्या क्या चीजें आएंगी, लाइक यहां पे देखिए जनरल डिटेल आ रही है, जैसे कि provide supplier detail, provide receipt order and import details, provide order details, provide import details. तो ये सारी चीजें आएंगी। लाइक बैंक डिटेल भी आ जाएगी इसमें, TDS का भी डिटेल आ जाएगा और टैक्स डिटेल्स भी आ जाएगा इन्वेंट्री का, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स आपको यहां पर मिल जाती हैं और ये F1 से लेके F12 तक की शॉर्टकट की रही, ठीक है। अब कुछ शॉर्टकट की अल्ट के साथ भी यूज होती हैं, लाइक अल्ट के साथ F1 अगर प्रेस करते हैं तो क्या होता है, तो अल्ट के साथ F1 press करेंगे तो यहां पे देख सकते हैं लिखा हुआ है you can now shut the company by pressing control F3। हम अल्ट के साथ F1 press कर रहे हैं तो ये हमें मैसेज दिखाई पड़ रहा है टैली प्राइम में कि आप अब कंट्रोल के साथ F3 press करके भी कंपनी को बंद कर सकते हैं, ठीक है, और ये बंद भी हो जाएगी कंपनी। अब अल्ट के साथ F2 press करते हैं तो अल्ट के साथ F2 जैसे ही प्रेस करेंगे तो देखेंगे कि फाइनेंशियल ईयर वाला डायलॉग बॉक्स आ गया है। तो इसमें फाइनेंशियल ईयर चेंज कर लीजिए, 2011, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, क्या रखना है वो रख लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया। अब अल्ट के साथ F2 हो गया। अब अल्ट के साथ F3 press कर लेते हैं एक बार। आप जैसे ही अल्ट के साथ F3 press करते हैं तो तमाम कंपनीज की लिस्ट ओपन हो जाती है। आप यहां से कंपनी को सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए बहुत सारी कंपनियां हैं, इसमें आप कंपनी को सेलेक्ट कर पाएंगे। अगर ये लिस्ट खुलती है तो यहां से कंपनी को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अल्ट F3 से यही होता है। और अल्ट F4 एक बटन होता है। तो जैसे आप MS Word, MS PowerPoint, MS Access वगैरह वगैरह यूज करते हैं तो उस समय आप अल्ट और F4 button का प्रयोग लाइन वाइज एक एक सॉफ्टवेयर को क्लोज करके और कंप्यूटर को शट डाउन करने के लिए करते हैं, तो बिल्कुल वही चीज यहां से भी होती है। तो जैसा कि देख सकते हैं कंट्रोल F1 press करने से हम टैली के ऑनलाइन हेल्प वाले इंटरनेट के साइट पे चले जाएंगे और यहां से हमें ऑनलाइन हेल्प प्रोवाइड होगी। क्योंकि मैंने इंटरनेट से कनेक्ट नहीं किया तो ये यहां पे इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। और जैसे ही हम कंट्रोल के साथ F3 press करते हैं तो कंपनी को शट करने का ऑप्शन आ जाता है, कंट्रोल के साथ F3। देखिए मैं यहाँ पे कंट्रोल के साथ F3 press करके दिखाता हूँ। ये हो गया कंट्रोल F3। तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ कंपनी ओपन हो गई, उसको शट करना है कि नहीं आप देख लीजिए, तो ये ओपन हो जाता है। इसके बाद कंट्रोल के साथ F4 अगर आप प्रेस करते हैं तो कंट्रोल के साथ F4 तब प्रेस करेंगे जब आप वाउचर में जाएंगे और यहां पर कंट्रोल के साथ F4 press करेंगे तो आपके सामने पेरोल वाला हो जाएगा, पेरोल वाला वाउचर ओपन हो जाएगा। यहां पर आप पेरोल बना सकते हैं, पेरोल यानी सैलरी की डिटेल। तो ये कुछ शॉर्टकट कीज हैं जो मैंने आपको बताई टैली में। इसके अलावा और भी कुछ शॉर्टकट की हैं जिनके बारे में अब आपको कॉमन तो मैंने बताया नहीं, एस्केप बटन, तो एस्केप बटन प्रेस करेंगे तो इससे बाहर आ जाएंगे, ठीक है। तो एस्केप बटन से बाहर आ जाएंगे। और दूसरा एक और होता है Alt plus K। अगर आप Alt के साथ K press करते हैं, लाइक ये देखिए यहां पे Alt के साथ मैंने K press किया तो ऊपर वाले मेन्यू में आप चले जाएंगे। अब यहां पर ये सब चीजें खुल जाएंगी इस तरीके से कुछ, ठीक है। Alt K press करने से कहां चले जाएंगे, टॉप मेन्यू पे आप चले जाएंगे, ओके। इसके बाद अगली जो शॉर्टकट की अल्ट वाई, ठीक है, अल्ट वाई भी प्रेस करने से आप कहां चले जाएंगे, टॉप मेन्यू पे चले जाएंगे, ठीक है। यहां पर अल्ट के साथ अगर वाई प्रेस करता हूं मैं तो आप टॉप मेन्यू पे सेकंड वाले पे चले जाएंगे, ठीक है। ये देखिए यहां पर company data, backup, restore, split और डेटा पाथ आ रहा है, ठीक है। इसके बाद अगली जो शॉर्टकट की है अल्ट जेड, तो अल्ट जेड प्रेस करने से आप टॉप मेन्यू पे ही जाएंगे। लाइक यहां पे मैं प्रेस करता हूं अल्ट के साथ जेड तो तीसरे वाले पे चले जाएंगे, ठीक है। और यहां से कंट्रोल जी अगर प्रेस करते हैं आप तो आप यहां पे देख सकते हैं ये लिस्ट ऑफ रिपोर्ट ओपन हो गई है और कंट्रोल जी करने से ये इस तरह से ओपन हो जाएगी और यहां से सारी चीजें आप देख सकते हैं, ठीक है। यहां पे क्रिएट मास्टर्स है, अल्टर मास्टर है, एक्सपेंड, तो ये कंट्रोल जी प्रेस करने से होता है। इसके अलावा और भी शॉर्टकट कीज हैं, लाइक अगर बात करें कंट्रोल अल्ट ओ भी एक शॉर्टकट की होती है। यहाँ पर अगर मैं अल्ट के साथ ओ प्रेस करता हूं तो यहाँ पर इंपोर्ट वाला ऑप्शन खुल जाता है। आप टैली में फाइल को इंपोर्ट करना, टैली के फाइल को इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है तो वो इंपोर्ट वाला ऑप्शन खुल जाता है, ठीक है। इसके साथ अल्ट के साथ अगर आप ई प्रेस करते हैं तो एक्सपोर्ट वाला ओपन हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको मेल करना है तो अल्ट के साथ एम प्रेस करेंगे तो मेल वाला ओपन हो जाएगा। प्रिंट करना है तो जानबे करते हैं तो अल्ट के साथ पी प्रेस करेंगे तो यहां से प्रिंट वाला ओपन हो जाएगा डायलॉग बॉक्स। तो इसको पहले हटाता हूं, अल्ट के साथ पी प्रेस करके दिखा देता हूं। ये देखिए प्रिंट वाला ओपन हो गया। तो इस तरीके से ये कुछ शॉर्टकट्स हैं जो आपको जानने चाहिए। टैली अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको ये शॉर्टकट पता होना चाहिए।